नमस्कार दोस्तों, KABIL News में आप सभी का स्वागत है। और जैसा कि आप लोग जान रहे होंगे, bihar ssc का परीक्षा खत्म हो चुका है और पेपर तीनों शिफ्ट का पेपर पूरा वायरल हुआ है। जैसा कि आप लोग को पता होगा, पिछले दिनों BPSC का भी पेपर वायरल था और bihar ssc भी का भी पेपर पूरा वायरल हो गया है। व्हाट्सएप से लेके पे क्वेश्चन पेपर आउट है, तो हर तरह से पेपर वायरल है और पूरे छात्र इसको लेकर इतने उत्तेजित हैं कैंसिल को लेकर, लेकिन अभी तक कैंसिल का नाम सरकार ले नहीं रही है। इसी मुद्दे पर हम बात करने के लिए नवीन सर के साथ हैं। सबसे पहले सर स्वागत है आपका।
धन्यवाद। और जितने भी छात्र देख रहे हैं, ये बहुत गंभीर मुद्दा है, निश्चित रूप से इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है।
अच्छा सर, अभी कुछ दिन पहले BPSC का भी पेपर लीक हुआ, अभी तुरंत bihar ssc का पेपर लीक हो गया, कैसे देख रहे हैं सर? या सरकार करा रही है, अधिकारी करा रही है, या आयोग इस पर तुला हुआ है कि कोई भी एग्जाम हो पैसा लेकर हो रहा है, क्या लेकर हो रहा है, कुछ समझ में आ नहीं रहा है सर छात्रों को।
सरकार कुछ भी बोले, ये पूर्णतया सरकार की नाकामी को सिद्ध कर रहा है ये बातें। और अब तो ये पूरा प्रूफ हो गया कि जिस तरह से फर्स्ट सिटिंग में आप देखें कि क्वेश्चन जो व्हाट्सएप पर वायरल हुआ, हर क्वेश्चन का क्यू आर कोड जारी किया गया था। और आर्थिक अपराध इकाई को जब इसका जांच सौंपा गया और तो जांच में पूर्णतया ये बात सिद्ध हो गया कि क्वेश्चन पूरा लीकेज था और इसमें बहुत इसमें मिली भगत एक सेंटर के हेड पकड़ाए, इसमें टीचर पकड़ाए, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा मिली भगत थी और बिना सरकार के श्रेय का, प्रश्रय का इस तरह का इतना बड़ा कांड नहीं हो सकता है। और बाद में चल करके आप देखें कि सेकंड सीटिंग और दूसरे दिन के फर्स्ट सीटिंग पर भी उंगली उठने लगा और बहुत शॉर्ट में क्वेश्चन उसका भी पकड़ाया है। तो कहीं ना कहीं ये पूर्णतया अब एग्जाम को निरस्त कर देना चाहिए। और इस मामले में जितने टीचर लोग से बन पड़ेगा, टीचर हमेशा छात्र के साथ हैं और जो भी मीटिंग सीटिंग करें, हमारा तो ये कहना है कि इस पर एक
एक सर एक पेपर वायरल हो रहा था सर, वो पेपर का कटिंग वायरल हो रहा है, उसमें एक एस एच ओ है शायद पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट के सर, और उन्हीं का बेटा है कोई अजय, और वही पेपर लीक वहीं से हो रहा है सर, क्योंकि पेपर का जो कोटिंग कोडिंग हुआ था इस बार आयोग ने हर क्वेश्चन का कोडिंग किया था, हाँ, उसी को जांच में पाया गया कि वहीं से वो पेपर वायरल हुआ और उसी दरोगा जी के बेटे जो अजय जी हैं वही पेपर वायरल करवाए हैं।
हाँ, क्यू आर कोड जारी किया।
जब पदाधिकारी लोग ही इसमें ऐसे हो रहे हैं सर, तो कहीं ना कहीं ये सरकार की ही नाकामी है हर तरह से।
जब ये बात सिद्ध हो गया तो अब सरकार को निर्णय लेने में क्या परेशानी है?
और कैंसिल नहीं हो रहा है सर।
कैंसिल अभी तक नहीं हो रहा है, तो कोई ना तो छात्र बैठने वाले हैं और टीचर का भी हंड्रेड परसेंट छात्र का छात्र को सपोर्ट है। इसलिए जो भी निर्णय होता है, हम तो चाह रहे थे कि पहले तो टीचर को आपस में हम एकजुट करें और फिर स्टूडेंट से एक मीटिंग हो उस तरह का, और जो भी आपस में निर्णय हो पूरा एकजुटता से, पूरी तरीके से एकजुटता से उस आलोक में हम लोग निर्णय लेकर के उस पर आगे बढ़ें और सरकार पर प्रेशर बनाएं। किसी भी सूरत में तीनों सीटिंग का ये एग्जाम कैंसिल होना ही चाहिए।
अच्छा सर, जब तेजस्वी जी विपक्ष में थे तो एक देखे होइएगा उनका bihar दरोगा का पेपर जब लीक हुआ था तो उनका कहना था कि सबको पाँच पाँच हजार रुपया दीजिए नीतीश जी, लेकिन आज वही सत्ता में है और एग्जाम को हुए तीन दिन हो गया, लेकिन अभी तक कैंसिल नहीं हो रहा है सर। और जब युवा की बात करते हैं तेजस्वी जी, तो हर युवा को आपसे उम्मीद था सर, हर युवा को आपसे उम्मीद था कि आप युवा नेता हैं, कुछ न कुछ जरूर कीजिएगा, लेकिन तीन दिन हो गया, कैंसिल का प्रूफ भी आ गया, जांच कमेटी भी बैठ गई, लेकिन अभी तक एग्जाम कैंसिल नहीं हुआ और दोबारा एग्जाम लेने का कोई अभी आप सोच भी नहीं रहे हैं। तो क्या यही आपकी युवा की राजनीति है? यही राजनीति है सर? और सर से हम एक बात और पूछना चाहेंगे सर, सर कोई स्टूडेंट इतना दिन तैयारी करता है, चार साल पाँच साल में एग्जाम देना होता है, उसको पेपर हो, होता है कि वैकेंसी आई है पेपर देंगे, और जब निकलता है तो पता चलता है कि वायरल हो गया सर। कितना दुख होता होगा सर स्टूडेंट को?
देखिए, पहला जो बात आप बोले कि तेजस्वी जी के बारे में, नीतीश जी पर से तो पूरी तरीके से भरोसा ऑलरेडी उठ गया था, तेजस्वी से लेकिन बहुत उम्मीद थी। लेकिन इस तरह का घटनाक्रम जब हुआ और अभी तक उनका उस तरह का कोई भी प्रतिक्रिया नहीं देखने को मिला, तो बहुत बड़ा उम्मीद स्टूडेंट का तेजस्वी जी से भी टूटा है। तेजस्वी जी को निश्चित रूप से इस पर संज्ञान लेना चाहिए, नहीं तो वो हाशिए पर चले जाएंगे, ये बात तय है। और जहाँ तक दूसरा सवाल जो पूछे कि इतने दिन तक लगातार स्टूडेंट रह करके तैयारी करते हैं, बाहर रह कर तैयारी करते हैं या जैसे भी बन पाता है, तो आप देखेंगे कि चूंकि हम तो यहाँ डायरेक्ट इस चीज़ को हम देखते हैं कि एक से एक परेशान बच्चे यहाँ पहुँचते हैं, आर्थिक रूप से परेशानी है और गार्जियन उनका पेमेंट देना बंद कर दिए हैं, ट्यूशन पढ़ा करके पढ़ रहे हैं, कहीं जॉब करते हुए अपना पढ़ाई को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। आठ साल सात साल के बाद ये वैकेंसी आई है, किसी भी तरीके से चाह रहे हैं कि एक सीट हम अपना पक्का कर लें। तो आप ऐसी परिस्थिति में आप देख लीजिए कि अगर इस तरह से लगातार होते आया, bihar का तो जो बदनामी होना था हुआ ही, लेकिन विद्यार्थी का विश्वास कितना ज़्यादा टूटा है, बहुत ज़्यादा। और स्टूडेंट इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हैं कि आप बता नहीं सकते हैं। हम तो डेली डे बाय डे इतने सारे बच्चों से मिलते हैं। इस
अच्छा सर, आयोग से और तेजस्वी जी से लास्ट अपील क्या करना चाहेंगे सर आप?
कुछ भी नहीं, हमको थोड़ा सा भी भरोसा नहीं है। हर एग्जाम का बीच में तो थोड़ा सा लगा था कि अब स्थिति सुधर रही है, जिस तरीके से दरोगा वाला पिछला हुआ था तो लगा कि स्थिति धीरे धीरे सुधर रही है, माहौल बेहतर हो रहा है। और इस एग्जाम से पहले हम लोग भी बहुत आशान्वित थे कि जितना ताम झाम किया गया था कि आ, थोड़ा सा भी इस बार गड़बड़ी नहीं होने दिया जाएगा, जूता तक पहन पर पहनकर सेंटर पर नहीं जाने दिया जाएगा, जैमर लगा हुआ रहेगा, हर विद्यार्थी को स्कैन करके भेजा जाएगा, सील इस तरीके से रहेगा। बहुत ज़्यादा होप था कि इस तरह इस बार ऐसा नहीं होगा, लेकिन पूरी तरीके से भरोसा टूटा है। और निसंदेह जितनी जल्दी हो कैंसिल किया जाए एग्ज़ाम, नहीं तो छात्र रोड पे उतरने के लिए तैयार हैं और पूरा टीचर वर्ग भी उनके साथ है।
अगर कैंसिल नहीं होगा तो आप छात्रों के साथ रोड पे आएंगे सर?
हंड्रेड परसेंट हम स्टूडेंट के साथ में हैं और सब दिन, पिछले बार आप देखे थे रेलवे का भी इतना बड़ा हुआ था, मेरे ऊपर केस तक हुआ, एफआईआर तक हुआ, बाद में बहुत आदमी पीछे हट गए, लेकिन अभी तक उस एफआईआर का सामना हम कर ही रहे हैं, चूँकि हम गलत नहीं थे। स्टूडेंट का छात्र हित में जो हमसे बन पड़ा था हम किए थे और आगे भी हम करेंगे, bihar ssc के मुद्दे पर भी करेंगे।
तो बिल्कुल, और हम, हम भी nitish kumar जी से तो मेरा भी विश्वास उठ ही चुका था, और तेजस्वी जी आपसे भी हम अपील करना चाहेंगे कि युवाओं को काफ़ी भरोसा है आप पर और पूरे छात्र को काफ़ी भरोसा था आप पर, और आप जब तीन दिन चार दिन हो गया और अभी तक कैंसिल नहीं करवा रहे हैं, जब कमेटी बैठा दे रहे हैं जांच के लिए और परीक्षा नहीं कैंसिल कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप भी घेरे में आते हैं सर। और प्लीज़ इस चीज़ को संज्ञान में लीजिए, नहीं तो सारे छात्र रोड पर रहेंगे और हमारी मुहिम तब तक जारी रहेगी जब तक एग्जाम कैंसिल नहीं होती है। और छात्रों से हम अपील करना चाहेंगे कि आप क्या मांग कर रहे हैं सरकार से, आयोग से, प्रशासन से, कैसी मांग करना चाहते हैं, कमेंट में जरूर डालिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।